चीन ने एक सीक्रेट स्पेस ब्लेन अंत्रिक्ष में भेजा है और इसे लेकर चीन की मंच्छा पर एक बार फिर सवाल उठने लगे हैं खबर है कि यह स्पेस ब्लेन जाने के बाद से ही उत्री अमेरिका में काफी तेज सिगनल दे रहा है पताया जा रहा है कि चीन का यह प्लेन कई तरह के गुप्त सेटिलाइट जैसे अबजेक्ट लेकर गया है चीन के इस Space Plane का नाम Divine Dragon है जिसे लेकर इन दिनों दुनिया भर में हलचल मची हुई है ये चीनी Space Plane उत्तरी अमेरिका के पश्चिमी किनारे पर या तो अपने किसी खुफिया जासू सी अटे पर या फिर अपने किसी जहाज को बहुत तेज सिगनल भेज रहा है एक शौक्या खगोलविद यानि एस्ट्रोनॉमर स्कॉट टिली ने चीन के इस खुफिया Space Plane को लेकर ये बड़ा दावा किया है चीन के Space Plane के रवाना होने के बाद से ही ये खगोलविद इस पर नज़र रखे हुए है चीन का ये Space Plane उस वक्त ज्यादा तेज सिगनल देता है जब ये प्रिटिश कोलम्बिया कनाडा के उपर से उडान भरता है साउथ चाइना मौनिंग पोस्ट की एक रिपोर्ट के मताबिक स्कॉट टिली ने रेडियो तरंगों के पैटरन देखे है साल 2018 में टिली ने ही नासा को एक इमेज सैटेलाइट की खोज करने में मदद की थी उन्होंने बताया था कि ये सिगनल संकेत देता है कि उत्तरी अमेरिका के पश्चिमी दट पर या तो कोई खुफिया चीनी ठिकाना मौजूद है या फिर कोई जहाज है जिसे ये सिगनल भेजे जा रहे है उन्होंने कहा कि ये उनका अनुमान है दरसल चीन ने अमेरिकी सेना के स्पेस प्लेन X-37B को टक्कर देने के लिए अपना ये सीक्रिट प्लेन बनाया है चीन के इस प्लेन ने पीते गुरुवार को गोबी रेगिस्तान से उडान भरी थी तभी से इस पर दुनिया भर की नजर है स्विच्जर लैंड में मौजूद स्कॉट टिली और उनकी एक निगरानी टीम के मताबिक लॉंच किये जाने के बाद से चीन के कम से कम 6 ओबजेक्ट धर्ती की निचली कक्षा में चक्कर लगा रहे हैं जिनमें ये स्पेस प्लेन भी शामिल है इनमें से एक ओबजेक्ट बेहत चमकीला और स्थिर है टिली ने कहा कि इस कक्षा में उप ग्रहों का एक जोड़ा भी हो सकता है जिनका मकसद अभी साफ नहीं है लेकिन ये संभावना है कि चीनी सेटिलाइट शायद इस बात का परिक्षन करने के लिए भेजे गए है कि क्या उन्हें अंतरिक्ष में एक दूसरे के नजदीक लाया जा सकता है और फिर सुरक्षित तौर पर वापस धर्ती पर उतारा जा सकता है ये तकनीक भविश्य में मरम्मत या रख रखाओ के लिए जरूरी हो सकती है ये इस चीनी प्लेन का तीसरा मिशन है इससे पहले भी ये साल 2020 में दो बार अंतरिक्ष में जा चुका है दोनों ही बार इस प्लेन में अंतरिक्ष में रहस्य में ऑबजेक्ट को छोड़ा था इस खबर पर अपनी राय हमें जरूर बताएं बाकि देश और दुनिया से जुरी तमाम बड़ी खबरों के देखते रहें टीवी नाइन भारत वर्ष डिजिटल